जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं amines का पहला पार्ट। तो आइए जानते हैं क्या होते हैं amines. Amines are derivatives of ammonia as they are derived by replacing of H atom by alkyl और एराइल ग्रुप। बच्चों आप जानते हैं कि अमोनिया का फॉर्मूला NH3 होता है, वहां पर N के साथ में तीन H bind रहते हैं। तो अगर आप वहां से अमोनिया के H को रिप्लेस कर देते हैं किसी भी एल्काइल या एराइल ग्रुप से, तो वो जो कंपाउंड बनेगा वो कहलाता है एमीन। आइए एग्जाम्पल के साथ क्लियर करते हैं। आप देख सकते हैं कि अमोनिया का फॉर्मूला है NH3। आप देख रहे हैं कि N पे तीन H जो है वो बाइंड है, ये फॉर्मूला structure है। तो आप देखिए N से तीन H जो है बॉन्डेड है। अब हमने किया क्या है कि आप देख रहे हैं कि अमोनिया में हाइड्रोजन एटम को एल्काइल ग्रुप से सब्स्टिट्यूट किया है, रिप्लेस किया है। क्या ये आपको क्लियर है? तो यहाँ पे कोई भी एल्काइल ग्रुप लगा सकते हैं। हमने यहाँ पे मिथाइल लिया है, लेकिन आप इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल, आइसोप्रोपिल जो चाहे ग्रुप लगाइए यहाँ पे। और चूंकि आपने यहां पर H को रिप्लेस किया है by means of alkyl group, तो इसलिए जो ये कंपाउंड बने हैं ये सारे के सारे तीनों कंपाउंड एमीन है। और यहां पे H को रिप्लेस किया है एल्काइल ग्रुप ने, तो ये कहलाएंगे हमारे एलिफेटिक amines. क्या ये आपको क्लियर है? देखिए यहाँ पे हमने अमोनिया के H को रिप्लेस किया है फिनाइल ग्रुप से। आप जानते हैं एरोमेटिक बेंजीन रिंग होती है हमारी ये, तो यहाँ पे हमने एक H को रिप्लेस किया है, यहाँ पे हमने दो H को रिप्लेस किया है, आप देख पा रहे हैं, और यहाँ पे हमने तीनों H को रिप्लेस कर दिया है फिनाइल से, तो यहाँ पे ट्राइफिनाइल एमीन बन गया। तो ये ये वाला कंपाउंड, ये वाला कंपाउंड, ये वाला कंपाउंड, ये तीनों कंपाउंड बच्चों amines हैं। चूंकि यहाँ पे H atom को रिप्लेस किया हमने एराइल ग्रुप से या एरोमेटिक ग्रुप से, तो ये कहलाएंगे कंपाउंड हमारे एरोमेटिक एमीन। तो आपने देखा कि जो हमारे amines होते हैं वो अमोनिया से बनाए जाते हैं, उस अमोनिया के H atom को रिप्लेस करके। आप अमोनिया के H atom को किसी भी एल्काइल ग्रुप से सब्स्टिट्यूट करते हैं तो बनने वाले कंपाउंड एलिफेटिक एमीन। लेकिन अगर H atom को आप एरोमेटिक रिंग या बेंजीन रिंग या फिनाइल ग्रुप या एराइल ग्रुप से सब्स्टिट्यूट करते हैं, हटाते हैं, तो बनने वाला कंपाउंड एरोमेटिक एमीन होगा। क्लियर है? आप एक सवाल उठता है बच्चों, सर आप मुझे पढ़ा क्यों रहे हो, ये चैप्टर इतना जरूरी क्यों है, क्यों थक रहे हो? तो आइए जानते हैं why we should study amines. तो ध्यान रखिएगा बच्चों, इस दुनिया में ऐसा कोई आदमी नहीं है जो एमीन के बिना सरवाइव कर सके, एमीन के बिना जिंदा रह सके, क्योंकि एमीन हमारे जिंदगी को जाने अनजाने छू के निकलती है। रोजाना सुबह से शाम तक हम लोग एमीन को ही यूज करते हैं। कैसे, आइए जानते हैं।
Amines are essential part of our daily life as they are present in proteins, vitamins, alkaloids, hormones, medicines, water purification, pest control, man-made dyes, etc. बच्चों एमीन जो है हमारी डेली लाइफ का बहुत जरूरी हिस्सा बनाते हैं। आप प्रोटीन यूज करते हैं, विटामिन यूज करते हैं, एल्केलॉइड यूज करते हैं, हमारी बॉडी के अंदर निकलने वाले चाहे हार्मोन्स हो, जब हम बीमार होते हैं तो हम लोग मेडिसिन लेते हैं। पानी जो है आजकल आप जानते हैं वाटर पॉल्यूशन की वजह से पीने के लायक नहीं रहा है, इम्प्योरिटीज को रिमूव करता है, वाटर प्योरीफाई में यूज होता है, कीड़े मकोड़ों को मारता है, पेस्ट कंट्रोल की तरह यूज होता है। और हाँ, हमारी जिंदगी में रंग भी भरते हैं amines, बालों में लगाने वाले रंग, कपड़ों में लगाने वाले रंग, सर यहां तक कि होली में खेलने वाले रंग, दीवारों पे लगाने वाले रंग, ये सारे जितने भी आर्टिफिशियल कलर्स हैं, डाइज हैं, ये सब amines हैं बच्चों। amines ही हमारी जिंदगी में रंगीन बनाती है। क्लियर है आपको? तो इन चीजों से आपको क्लियर हो गया होगा कि हमारी डेली लाइफ में amines कितने जरूरी हैं, इनको जानना कितना जरूरी है। तो आइए अब आगे चलते हैं और बात करते हैं types of amines की, यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ amines की। They may be primary, secondary, tertiary on the basis of H atoms replaced in the NH3 molecule. बच्चों यहां पर अमोनिया मॉलिक्यूल NH3 molecule के कितने H atom replace किए हैं, इसके आधार पे, इसके बेस पे आप बता पाएंगे कि आपका एमीन जो है वो प्राइमरी यानी प्राथमिक होगा, सेकेंडरी यानी द्वितीयक होगा, टर्शियरी या फिर तृतीयक होगा। तो यहाँ पे तीन तरह के amines होते हैं बच्चों, याद रखिएगा, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। आइए जानते हैं एग्जाम्पल के साथ। आप देख सकते हैं यहां पर ये हमारा अमोनिया मॉलिक्यूल है। अमोनिया मॉलिक्यूल के हमने H atom को R group से रिप्लेस किया है। क्लियर है आपको? अब ये R जो है ये एल्काइल भी हो सकता है और एराइल भी हो सकता है, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आप ये देखिए कि यहां पर ये जो कंपाउंड H को सब्स्टिट्यूट या H को रिप्लेस करके मिले हैं, ये तीनों कंपाउंड amines हैं जी, याद रखिएगा ये तीनों कंपाउंड जो है amines हैं। अब बात कर रहे थे टाइप की, तो यहाँ पे अमोनिया का एक H atom replace किया है एक R ने, तो ये कहलाएगा प्राइमरी एमीन, प्राथमिक एमीन। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अमोनिया के दो H को दो R से रिप्लेस किया, यानी दो H को हटा दिया है, तो ये कहलाएगा हमारा सेकेंडरी एमीन। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक भी H नहीं बचा है, अमोनिया के तीनों H को हमने यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दिया, रिप्लेस कर दिया है, तो ये कहलाएगा टर्शियरी एमीन। तो आपने जाना कि जो एमीन के टाइप होते हैं वो डिपेंड करते हैं कि अमोनिया के कितने H atom को हटाया गया है।
अब जानेंगे structure ऑफ amines के बारे में, क्योंकि बच्चों amines की जो नेचर है, प्रॉपर्टीज है, वो काफी हद तक उसके structure पर डिपेंड करती हैं। कैसे, आइए जानते हैं। An atom in amine is sp3 hybridized, shape is pyramidal. बच्चों ध्यान रखिएगा, चाहे आपका एलिफेटिक एमीन हो या एरोमेटिक एमीन हो, उस एमीन के अंदर जो एन एटम होगा उसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 होगा और उसकी shape पिरामिडल होगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पिरामिडल shape है, यहाँ पे हमने एक एमीन लिया हुआ है। क्लियर है, टर्शियरी एमीन का एग्जाम्पल है ये। तो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं बच्चों, काफी जरूरी है। Bond angle is less than normal tetrahedral bond angle 109 degree 5 minute due to bond pair bond pair repulsion. याद रखिएगा, किसी भी कंपाउंड में जब सेंट्रल एटम का हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है तो वहां पे normal bond angle tetrahedral angle जो होता है वो 109 डिग्री 5 मिनट का होता है, जैसे कि हमारा मीथेन में है। क्लियर है। लेकिन यहाँ पे एमीन में बात करें तो ये bond angle जो यहाँ पे, ये जो आप देख रहे हैं ग्रुप लगे हुए हैं, इनके बीच का जो bond angle है, ये वाला bond angle ये 109 डिग्री से कम होगा। कारण है कि यहाँ पे जो ये ग्रुप लगे हैं नाइट्रोजन के चारों तरफ एल्काइल या एराइल ग्रुप, ये आपस में एक दूसरे को रिपेल करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं, दूर हटाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे bond angle की वैल्यू 109 डिग्री 5 मिनट जो रेगुलर वैल्यू होती है उससे कम हो जाती है। एग्जाम में यहाँ पे पूछा जाता है कि एमीन का जो सेंट्रल एटम है उसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है, लेकिन bond angle जो है वो नॉर्मल नहीं होता है, नॉर्मल से कम होता है। रीजन, तो रीजन है bond pair bond pair repulsion. अब एक एग्जांपल से क्लियर कर लेते हैं। ट्राई मिथाइल एमीन में अगर यहां पर ये R1 R2 जो है यहाँ पे CH3 कर दिए जाएं तो ये कंपाउंड कहलाएगा ट्राई मिथाइल एमीन, और यहाँ पे bond angle की वैल्यू जो होती है वो 108 डिग्री होती है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे जितने बड़े ग्रुप आते चले जाएंगे R1 R2 R3 की जगह bond angle की वैल्यू उतनी ही चेंज होती जाएगी, क्योंकि बड़े ग्रुप आने का मतलब है कि ज्यादा रिपल्सन होगा। क्या ये आपको क्लियर है? बच्चों आज हमने जाना amines क्या होते हैं, amines कैसे बनाए जाते हैं, हमें एमीन क्यों पढ़ना चाहिए, एमीन का क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं, कितनी तरह के होते हैं, और हमने जाना कि उसका structure, उसकी shape, उसका bond angle कैसे बदलता है, क्यों बदलता है और कितना होता है। होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा। अगली वीडियो में हम लोग आइसोमेरिज्म इन amines और इसकी प्रिपरेशन को स्टडी करते हैं। बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको ध्यान से कर लीजिए। किसी भी एंट्रेंस, किसी भी एग्जाम में, चाहे बोर्ड का हो या एंट्रेंस का हो या फिर डिग्री क्लास का हो, यहां से क्वेश्चन आता ही आता है।